हेलो स्टूडेंट्स तो मैंने पिछले बार आपको पढ़ा दिया था ध्वनि। तो आज हम करेंगे ध्वनि के क्वेश्चन आंसर्स। तो फटाफट क्वेश्चन आंसर्स कर लेते हैं ध्वनि के। बहुत कम छोटे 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 क्वेश्चन आंसर्स हैं। ध्वनि एक ऐसा चैप्टर था चैप्टर नंबर वन तो हम इसे नहीं कह सकते, लेकिन हम कह सकते हैं कविता पहली है ये। काफ़ी सुंदर कविता थी। इसमें आपको जो आपके कवि थे सूर्यकांत त्रिपाठी निराला, जिनका उपनाम था तो इन्होंने आपको बताया था कि जीवन में क्या महत्वपूर्ण है, आप कितनी उन्नति प्राप्त कर सकते हैं, कितना आप अच्छा या उमंग आप भर सकते हैं अपने में और इतने ऊँचे तक जा सकते हैं कि आप अनंत बन जाएँ, कि आपका अंत ही ना हो। ठीक है तो अब हम लोग यहाँ पे इसके क्वेश्चन आंसर्स देखते हैं फटाफट। कवि को ऐसा विश्वास क्यों है कि उसका अंत कभी नहीं होगा? तो आपने देखा होगा कि जो पंक्तियाँ थी उसमें ये हुआ था, अभी अभी तो आया है मेरे वन का वसंत, अभी ना होगा मेरा अंत। यही थी ना कविता आपकी? तो कवि को ऐसा क्यों लगता होगा वैसे? क्योंकि कवि चाहता था कि अभी अभी तो वो आया है, अभी अभी तो उसे इतनी उन्नति प्राप्त करनी है, इतना उसे सब कुछ प्राप्त करना है ऊंचाई, कि वो अभी उसका अंत हो ही नहीं सकता। तो कवि को ऐसा विश्वास इसलिए है क्योंकि अभी उसके मन में नया जोश व उमंग है। यही मैं जा रही, जाना, बताना चाह रही थी आपको कि वो इतनी उन्नति प्राप्त करना चाहता था। अभी उसे काफ़ी नीवन नवीन कार्य करने हैं, नवीन यानी कि अच्छे कार्य करने हैं। यह युवा पीढ़ी को आलस्य की दशा से उभारना चाहते चाहते हैं। वह यानी कि जो कवि हैं, वो जो युवा पीढ़ी है आजकल की, उनको क्या, किससे सुधारना चाहते हैं? आलस्य से सुधारना चाहते हैं। जो आपको उन्होंने वसंत का एग्जाम्पल भी दिया था ना, वो इसीलिए दिया था। तो नंबर वन हो जाएगा, कवि को विश, ऐसा विश्वास इसलिए है क्योंकि अभी उन, उसके मन में नया जोश व उमंग है। अभी उसे काफ़ी नवीन कार्य करने हैं, नवीन यानी कि काफ़ी अच्छे कार्य करने हैं, काफ़ी उन्नति करनी है। वह युवा पीढ़ी को आलस्य की दिशा से उभारना चाहते हैं। अब हम ला जाते हैं हमारे दूसरे क्वेश्चन में फटाफट। तो आपने स्क्रीनशॉट तो ले लिया होगा डियर स्टूडेंट्स। फूलों को अनंत तक विकसित करने के लिए कवि कौन कौन सा प्रयास करता है? हमने पढ़ा था ना फूलों वाला, पुष्पों पुष्पों से विकसित वाला पैराग्राफ, आप देखना अगर आपने नहीं पढ़ा है तो। फूलों को अनंत से विकसित करने के लिए कवि उनको कलियों की स्थिति से निकाल कर खिले फूल बनाना चाहता है। खिले यानी कि बिल्कुल उमंग से भरे हुए और जिनको प्रातः वो दिखाना चाहते थे। मैंने आपको दिखाया था ना एक शब्द प्रत्यूष भी आपके इसमें आया था।
उसके बाद फूलों को अनंत तक विकसित करने में कवि उन्हें कलियों की स्थिति से निकाल कर खिले फूल बनाना चाहता है। कवि का कवि का मानना है कि उसके जीवन में वसंत आया हुआ है। क्या आया हुआ है? वसंत। वसंत ऋतु एक ऐसी ऋतु होती है जो पेड़ और पुष्पों को बहुत ही अच्छे से खिला देती है, ठीक है? वसंत यानी कि कवि के लिए नया जीवन आया है, जिसमें मैं बहुत सारे कार्य करना चाहता हूँ। यहाँ पे आता है, इसलिए वह कलियों को हाथ से वसंती स्पर्श से खिला देने लगे। यानी कि जो उनके स्वप्न में वाला स्पर्श होता है ना हाथ, उसको हिलाने लगे। वह फूलों की आँखों से को, से आलस्य हटाकर उन्हें चुस्त व जागरूक करना चाहते हैं। यही मैंने आपको बताया, उन्हें उमंग बनाना चाहते हैं, उनमें जोश भरना चाहते हैं। ले लीजिए स्क्रीनशॉट फटाफट। आई थिंक आपने ले लिया होगा। आते हैं हमारे तीसरे क्वेश्चन में, जो कि है, कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए क्यों करना चाहते हैं? क्या करना चाहते हैं? ठीक है, कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए क्या करना चाहते हैं? कवि पुष्पों की तंद्रा और आलस्य दूर हटाने के लिए उन पर अपना हाथ फेर कर उन्हें जगाना चाहते हैं। यानी कि कवि क्या करना चाहते हैं? तंद्रा। मैं आपको बताया था ना, आलस्य ही होता है तंद्रा भी। और आलस्य को दूर हटाने के लिए अपना हाथ फेर रहे थे वो उनके अंदर, जगाना चाहते थे उनको, चुस्त उनमें उमंग भरना चाहते थे। आप भगवान और आप आभावान आभावान वह पुष्पित करना चाहते थे। अतः कवि नींद में पेड़, पेड़े युवक, नींद में पड़े युवक, पेड़े, बहुत सारे लोग पेड़े को पेड़े ऐसे ऐसे पढ़ते। मैंने जानबूझ के पढ़ा दिया स्टूडेंट्स, ताकि आप लोग मेरे को सुधार सको कि मैम आपने गलत पढ़ा है, ठीक है। नींद में पड़े युवक, युवक मैंने फिर से गलत पढ़ा, देखा आपने? ये छोटी छोटी चीज़ें को की ये सब ग्रामर से रिलेटेड कॉन्सेप्ट भी हम आपके लिए लेके आएँगे। कवि नींद में पड़े युवकों को प्रेरित करने के, प्रेरित करके उनमें एक उत्कर्ष व स्व, स्वप्न जगा दे, देगा। मतलब उनको इतना उमंग भरना चाहते थे उनके अंदर कवि, बहुत ही उमंग, उनका आलस्य दूर भगा देगा तथा उनमें नए उत्साह का संचालन करना चाहता है, ठीक है। आ जाते हैं, आपने ले लिया होगा स्क्रीनशॉट आई थिंक. आ जाते हैं हम लोग वसंत ऋतु को ऋतु, वसंत को ऋतुराज क्यों कहा जाता है? आपने पढ़ा था सिक्स सेवन्थ में क्यों, क्यों उसे वसंत ऋतुराज कहा है? उसमें फूल और सब पुष्पित होने लग जाते हैं, ठीक है। तो वसंत को ऋतुराज कहा जाता है क्योंकि यह सभी ऋतुओं का राजा है। ऋतुराज, ये तो कोई बात नहीं हुई, ये सभी ऋतुओं का राजा कैसे है, ये अभी आपकी असली बात आएगी।
सभी ऋतुओं का राजा है। इस ऋतु में प्रकृति पूरे यौवन यौवन होती है। इस ऋतु के आने पर सर्दी कम हो जाती है। आपने देखा होगा मौसम सर्दी गर्मी जैसा होता होता जैसा है, होता जाता है। उसके बाद में मौसम सुहावना हो जाता है। मौसम कैसा हो जाता है? मौसम सुहावना हो जाता है। इस समय पंच तत्व अपना प्रकोप छोड़कर सुहावन के रूप में प्रकट होते हैं। कौन? पंच तत्व। पंच तत्व जल, वायु, धरती, आकाश और अग्नि सभी अपना मोहक रूप दिखा देते हैं। पेड़ों पर नए पत्ते लगने लगते हैं। लगने लगते हैं कि नहीं लगने लगते हैं? लगने लगते हैं ना। आम बौरों से लद जाते हैं। किससे लद जाते हैं? बौर, जो एक आम के फूल को हम बौर कहते हैं, येलो कलर का होता है, आपने देखा होगा। और खेत सरसों के फूल से भरे पीले दिखाई देते हैं। अशोक का पेड़ होता है ना, वो लाल पल्लवों से ढक जाता है, ये भी आपने देखा होगा, लेकिन इसमें आपको एग्जाम्पल नहीं दिया, शायद दिया भी हो सकता है। सरसों के पीले फूल ऋतुराज के आगमन की घोषणा करते हैं। सरसों के जो पीले फूल होते हैं ना, आपने देखे होंगे, वही करते हैं आगमन ऋतुराज की, ठीक है। उसके बाद आ जाता है, खेतों में फूली हुई सरसों पावन झकों से हिलती ऐसी दिखाई देती है मानो समान सोना का सागर लहर रहा हो। सरसों तो कितनी पीली होती है सोने जैसी ना, तो बिल्कुल सोने जैसी दिखती है वो। कोयल पंचम स्वर में गाती है। आपने देखा होगा कोयल कितना अच्छा गाती है वसंत ऋतु के समय। मार्च और अप्रैल का टाइम होता है बेटा, बहुत ध्यान से देखना इनको। चलती है ऋतु जून तक और सभी को कुह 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 कुह। आपने अगर आपको कोयल की आवाज़ बहुत अच्छे से आती है ना, मेरे को तो नहीं आती इतने अच्छे से, आप देख लो ये, लेकिन मेरे को अच्छे से आती नहीं है, खाली मेरी मजाक बनाओगे आप लोग। की आवाज़ मंत्र मुग्ध करती है। इस ऋतु में उसकी छटा देखते ही बनती है। इस ऋतु में कई प्रमुख त्योहार मनाए जाते हैं, जैसे कौन से? वसंत पंचमी, महाशिवरात्रि, होली और आपका बैसाखी आ गया फिर, है ना, बहुत सारे त्यौहार। वसंत ऋतु में आने वाले त्योहारों के विषय में जानकारी एकत्र कीजिए और किसी एक त्यौहार पर निबंध लीजिए। अब ये आपका काम है, आप लिख सकते हैं। वैसे हमने यहाँ लिख रखा है, मैं पूरा पढ़ूंगी तो नहीं, लेकिन आपको ऐसा एक आइडिया दे देती हूँ। निबंध एक ऐसी चीज़ होती है जिसमें आपको सारे पॉइंट ऑफ व्यू से लिखना होता है, चाहे आप उसके बारे में बता रहे हैं, उसका अर्थ बता रहे हैं, उसके और भी उसके बारे में जानकारी बता रहे हैं ना।
वसंत ऋतु के कई त्यौहार मनाए जाते हैं, जैसे वसंत पंचमी, महाशिवरात्रि, होली आदि। ये मैंने आपको बता दिया, ठीक है? ये सब त्यौहार होते हैं। आपने देखा होगा बैसाखी भी आता है अप्रैल में, है ना? होली हमारे देश भारत विश्व का अकेला और एवं ऐसा अनूठा देश है। भारत विश्व का एक अकेला देश, भारत विश्व का होली हमारा देश भारत विश्व का अकेला एवं ऐसा अनूठा देश है जहाँ जहाँ पूरे साल, यहाँ पर आपको स्पेलिंग मिस्टेक दिखती होगी, ज़रूरी नहीं है कि रट्टू ठोटी की तरह आप सब उतार लें, यहाँ पे आपको आ की मात्रा लगानी है। मैं एक बार फिर से बता देती हूँ क्लियर लिख के, जहाँ ऐसे लिखेंगे आप सब, ठीक है, जहाँ ऐसे लिखेंगे, वहाँ पर थोड़ी स्पेलिंग मिस्टेक है, उसको माइंड मत कीजिए। पूरे साल कोई ना कोई त्यौहार मनाया जाता है, ठीक है। आपने देखा होगा भारत ही एक यूनिक देश है, वरना और जगह तो सिर्फ Christmas, Good Friday, Easter day यही मनाए जाते हैं ना। रंगों का त्यौहार होली हिंदुओं का प्रसिद्ध त्यौहार है जो फाल्गुन मास की पूर्णिमा को मनाया जाता है, भी मनाए जाते हैं। इसके बारे में भी आपको जानकारी होनी चाहिए ना। प्रहलाद और होलिका के बारे में आप जानते होंगे। तो मैंने आपको ये बता दिया, आप इनमें से कोई एक त्यौहार के बारे में लिख सकते हैं। वैसे मैंने आपके लिए लिखा है, आप इसके स्क्रीनशॉट लेना चाहें तो प्लीज़ ले लीजिए। इतना अगर आपने ले लिया हो तो मैं अब आगे को आपका दिखाती हूँ। तो यहाँ पे आपका आगे भी मैंने आपको दिखा दिया है। ये बहुत छोटा सा निबंध है, इसे आप निबंध नहीं मानेंगे, लेकिन जो आप लिखेंगे उसको आपको थोड़ा बड़ा फॉर्मेट में लिखना होगा। आ जाते हैं भाषा की बात में। हरे हरे पुष्प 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 में एक शब्द की एक ही अर्थ की पूर्णवृत्ति हुई है, है ना। हरे हरे यानी कि हरे हरे ही, पुष्प पुष्प यानी कि फूल फूल, एक ही अर्थ मिल रहा है। कविता के हरे हरे ये पाठ वाक्यांश में हरे हरे शब्द युगम पत्तों के लिए विशेषण के रूप में प्रयुक्त हुए हैं। हुए हैं कि नहीं हुए? हरे हरे पत्ते, है ना, पढ़ा था आपने। पाठ शब्द बहुवचन में प्रयुक्त है। ऐसे प्रयोग भी होता है जब कर्ता या विशेष्य एक वचन में हो और कर्म या क्रिया या विशेषण बहुवचन में हो, जैसे वह लंबी चौड़ी बातें करने लगा। ये क्या हुआ? लंबी चौड़ी बातें, है ना, दोनों अलग अलग चीज आ गई। यहाँ पे आता है कविता में एक शब्द से अधिक शब्द प्रयोग होते हैं, जैसे तीन बेर खाती थे वह तीन बेर खाती है, जो तीन बेर खाती थी वह तीन बेर खाने लगी है, है ना। कविता के रूप में भी यूज होते हैं। एक शब्द बेर का दो अर्थों में प्रयोग किया जा रहा है, वाक्य में चमत्कार आ गया। देखा आपने कैसे चेंज आया, तीन बेर खाती खाती थे, वह तीन बेर खाती है, एक वचन हो गया, है ना? बहुत सारे अंतर आ चुके हैं। कभी कभी उच्चारण की समानता से शब्दों की पुनरावृत्ति का आभास हो जाता है, ठीक है? उच्चारण से भी कभी कभी हम, हमें पता चल जाता है कि क्या है भाई ये शब्द, है ना? जबकि दोनों दो प्रकार शब्द होते हैं, जैसे मन का और मन का मन का मन का और मन का में बहुत अंतर है। अगर आप थोड़ा सा रुक के बोल रहे हैं मन का, तो आपका अलग अर्थ निकल रहा है, लेकिन आप मन का बोल रहे हैं, मन का वहाँ जा रही है, यानी कि मन का एक लड़की है, है ना? ऐसे वाक्यों में एकत्रित कीजिए जिनमें एक ही शब्द की पुनरावृत्ति हुई हो। ऐसे प्रयोगों में ध्यान दिखा दे, देखिए और निम्नलिखित पूर्णावर्त पूर्णावृत्त शब्दों का वाक्य में प्रयोग कीजिए। बातों बातों में रह रहकर लाल लाल, सुबह सुबह, रात रातों राती, घड़ी घड़ी। फटाफट प्रयोग कर लेते हैं, यहाँ पे आप देख लीजिए। बातों बातों में, बातों बातों में कब घर आ गया पता ही नहीं चला। यह हमारा पहला सेंटेंस जिसमें हमने ये बातों बातों का इस्तेमाल किया है। रह रहकर में कल रात रह रहकर बारिश हो हो रही है। लाल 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 आँखों से पिताजी अमर को घूर रहे थे और सुबह सुबह दादाजी सुबह सुबह ही पूजा करने मंदिर निकल दा, अच्छा दादी जी है, ठीक है, दादाजी निकल जाते हैं और दादी जी निकल जाती है। रात रातों ईश्वर की कृपा से रामन रातों रातों अमीर हो गया। रातों रात, रातों रात आएगा, रातों रातों नहीं होएगा, ठीक है, रातों रात। ऐसी चीज़ों में भी आपको ध्यान रखना है। फिर घड़ी घड़ी आता है, घड़ी घड़ी शिक्षक ने, शिक्षक उसे पढ़ाई में ध्यान लगाने के लिए टोकते रहे, ठीक है, मतलब देर तक टोकते रहे। यहाँ पे डियर स्टूडेंट्स हमने क्या कर लिया है, हमने अपना ध्वनि चैप्टर कंप्लीट कर लिया है। उसके सारे ही क्वेश्चन आंसर मैंने आपको दे दिए हैं और आई थिंक आपने स्क्रीनशॉट भी सभी के ले लिए होंगे। अगर किसी के स्क्रीनशॉट नहीं लिए हैं, आप वीडियो को पॉज करके उसके स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। धन्यवाद बच्चों, अगर आपको कोई भी चीज़ ध्वनि से रिलेटेड समझ में ना आई हो, आप मेरे से बोल सकते हैं, इसके रिलेटेड दूसरा वीडियो आपके लिए बनाया जाएगा और आपको अवेलेबल कराया जाएगा। तो आज ही subscribe कीजिए हमारा चैनल ऑल अबाउट NCERT, ताकि जब भी हमारा नया वीडियो आए आपको तुरंत पता चल जाए। Thank you dear students for watching our video. Thank you.